इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Ayurvedic tea bag immuni बीमारी से बचाव की पहली पंक्ति प्रतिरक्षा है। रोग पैदा करने वाले वायरस और बैक्टीरिया को दूर रखने के लिए प्रतिरक्षा आवश्यक है। इम्यूनी चाय तुलसी, अश्वगंधा और दालचीनी सहित एंटीऑक्सीडेंट और मजबूत इम्यूनोमोड्यूलेटर से भरपूर हाथ से चुनी गई जड़ी बूटियों का मिश्रण है। तुलसी व्यापक स्पेक्ट्रम क्रिया वाला एक जीवाणुरोधी पौधा है। ये कफ और वात ऊर्जा को संतुलित करता है। एक शक्तिशाली एडेप्टोजन के रूप में अश्वगंधा तनाव के प्रति शरीर की अनुकूलन क्षमता में सुधार करता है और प्रतिरक्षा को बढ़ाता है। दालचीनी को आयुर्वेद में त्वक के नाम से जाना जाता है और इसका उपयोग फ्लू, एडिमा और खांसी सहित विभिन्न बीमारियों के इलाज के लिए किया जाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। सौंठ में भरपूर मात्रा में खनिज और विटामिन होते हैं। अध्ययनों में सौंठ में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेटिव गुण पाए गए हैं। मुलेठी सूजन रोधी और कफ निस्सारक गुणों वाली एक शांत जड़ी बूटी है, जो हर चीज को नियंत्रण में रखने में मदद करती है। पिपेरिन, जो काली मिर्च और पीपल में पाया जाता है, जैवउपलब्धता में सुधार के लिए जाना जाता है। इस चाय का नियमित सेवन प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने, सुरक्षा और मजबूत बनाने में सहायता करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, जैसा कि नाम से पता चलता है, यह उत्पाद एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक है जो बीमारी से लड़ने की क्षमता बढ़ाने में मदद करता है। दो, इम्यूनिटी तुलसी, अश्वगंधा और दालचीनी सहित एंटीऑक्सीडेंट और मजबूत इम्यूनोमोड्यूलेटर से भरपूर हाथ से चुनी गई जड़ी बूटियों का मिश्रण है। तीन, ये पेय आपके शरीर के लिए सूजन रोधी एजेंट के रूप में कार्य कर सकता है क्योंकि इसमें सौंठ और मुलेठी होती है। चार, इस पेय में मौजूद अश्वगंधा आपके दैनिक ऊर्जा स्तर को बनाए रखने में मदद कर सकता है। पाँच, ये पेय आपके तनाव के स्तर को कम कर सकता है और आपके मूड पर सुखद प्रभाव डाल सकता है। छह, ये फ्लू, एडिमा और खांसी जैसी विभिन्न बीमारियों से लड़ने में फायदेमंद हो सकता है। सात, उपयोग से पहले लेबल को ध्यान से पढ़ें। आठ, अनुशंसित खुराक से अधिक न लें। नौ, सीधी धूप से दूर ठंडी और सूखी जगह पर स्टोर करें। दस, बच्चों की पहुंच से दूर रखें।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।